गुड मॉर्निंग दोस्तों, राधे राधे। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों थोड़ी सी आज नेटवर्क इश्यू होने के कारण आज की क्लास मैंने रिकॉर्ड कर दी है, तो आप इसे जैसे ही नेट का इश्यू खत्म होगा आपके लिए क्लास अपलोड कर दी जाएगी, क्योंकि अब आपकी क्लास को हम डेली नहीं कर सकते, डेली करंट अफेयर्स की क्लास है, तो आपको मॉर्निंग में नहीं तो आपको इवनिंग तक जब भी नेट का इश्यू खत्म हो जाएगा आपको रिसीव हो जाएगी। दोस्तों चलिए मैं इसी के साथ क्लास को आगे बढ़ाता हूं। अगर आपका कोई भी कमेंट रहता है किसी क्वेश्चन पे, अगर आपका एक्स्ट्रा कोई कमेंट रहता है तो मुझे आप कमेंट में लिख के भेज दीजिए ताकि मैं उसका क्या कर सकूं, रिप्लाई दे सकूं। दोस्तों चलिए आज की क्लास कमेंट तो नहीं पढ़ पाऊंगा मैं आपके, पर आपको जो क्वेश्चन है डेली करंट अफेयर्स की जो क्लास है वो मैं आपको सोल्व करवा देता हूं। देखिए दोस्तों आज की क्लास की जब बात करते हैं, आज की क्लास का मोटिवेशनल कोट क्या रखा गया है? आज की क्लास का मोटिवेशनल कोट रखा गया है, मुसीबतों से भागना नई मुसीबतों को निमंत्रण देने के समान है। जीवन में समय समय पर चुनौतियों एवं मुसीबतों का सामना करना पड़ता है एवं सही जीवन का सत्य है, एक शांत समुद्र में नाविक कभी भी कुशल नहीं बन पाता है। चलिए दोस्तों इसी मोटिवेशन के साथ मैं क्लास को आगे बढ़ाता हूं और क्लास को जब आगे बढ़ाते हैं तो आज की क्लास का पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। दोस्तों आपका टाइम वेस्ट नहीं करना है, आप क्लास को देख लीजिए, लिख लीजिए, जैसे नेटवर्क इश्यू खत्म होगा आपको क्लास रिसीव हो जाएगी। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है, मुंगेर भागलपुर राष्ट्रीय राजमार्ग को मंजूरी की मंजूरी केंद्र सरकार द्वारा किस राज्य को दी गई है? यानी क्वेश्चन यह है कि मुंगेर भागलपुर जो राष्ट्रीय राजमार्ग बनने जा रहा है इसकी मंजूरी भारत सरकार ने किस राज्य को दी है? तो प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन के आंसर की जब आप बात करोगे इसका आंसर आएगा बिहार आएगा। कौन सा आएगा? बिहार आएगा। बिहार की जब बात करोगे, बिहार राज्य को इसकी मंजूरी दी गई है किसके द्वारा? केंद्र सरकार द्वारा। और केंद्र सरकार द्वारा इस हाईवे के निर्माण के लिए बिहार सरकार को केंद्र सरकार द्वारा नौ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का क्या किया गया है? बजट आवंटन किया गया है। प्यारे दोस्तों तो इसका ध्यान रखना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नौ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का बजट है और बजट की जब बात करोगे और ये जो नेशनल हाईवे बनने जा रहा है ये कहां बनने जा रहा है? बिहार में बनने जा रहा है। बिहार की जब बात करोगे सीएम की, बिहार के सीएम है दोस्तों नीतीश कुमार। कौन है? नीतीश कुमार है दोस्तों यहाँ के सीएम।
अगर आप गवर्नर की बात करोगे, यहाँ के गवर्नर है फागू चौहान। कौन है? फागू चौहान है प्यारे दोस्तों। तो आपको ध्यान रखना है, एनएच का क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखना। केंद्र सरकार ने इसको मंजूरी दी है क्योंकि नेशनल हाईवे है, स्टेट हाईवे नहीं है। एनएच है, एनएच का निर्माण हो रहा है, कहां पे होगा? बिहार में होगा, जिसके लिए नौ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का क्या दिया गया है दोस्तों? बजट दिया गया है केंद्र सरकार द्वारा। चलिए अब मैं लेके चलता हूं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो की जब बात करते हैं तो देखिए क्वेश्चन नंबर दो क्या है? जोलफ्राग 99 नौसैनिक अभ्यास किस देश ने शुरू किया है? तो देखिए दोस्तों, जब बात करते हो ये आ गया आर्मी एक्सरसाइज। इस आर्मी एक्सरसाइज की जब बात करोगे कि किस देश ने शुरू की है, पहला ऑप्शन है इराक, अमेरिका, ईरान या नोटा। देखिए प्यारे दोस्तों, यहां की जब बात करते हो, इस एक्सरसाइज को शुरू करने वाला देश है कौन सा? ईरान है दोस्तों। कौन सा है? ईरान है। ईरान ने यह अभ्यास शुरू किया है दोस्तों। कहां पे किया है आप ध्यान रखना, ये जो अभ्यास है इसका स्थान अगर आप निकालोगे तो इसका स्थान होगा दोस्तों ओमान सागर। क्या होगा? ओमान सागर में इस एक्सरसाइज को शुरू किया है किसने? ईरान ने शुरू किया है दोस्तों। ठीक है, यहां तक सबका क्लियर हो गया होगा, उम्मीद करते हैं यहां तक सबका क्लियर हो गया होगा। आगे देखिए, जब आप ईरान की बात करते हैं, ईरान का एक क्वेश्चन बहुत चर्चा में रहा था। देखिए ईरान की राजधानी है तेहरान, तेहरान है इसकी राजधानी। किसकी? ईरान की राजधानी है तेहरान। ठीक है, इसकी करेंसी की अगर आप बात करोगे तो देखिए पहले इसकी करेंसी थी रियाल। कौन सी थी? रियाल। लेकिन दोस्तों मैंने आपको इस थोड़ी क्लासों के पहले, यानी पांच सात क्लासों के पहले मैंने आपको एक दिन पढ़ाया था कि यहाँ की जो नई मुद्रा है, ठीक है, नई मुद्रा जारी कर दी और नई मुद्रा का नाम है दोस्तों तोमान। कौन सी है? तोमान है। अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि ईरान की नई मुद्रा का क्या नाम है, तो ईरान की नई मुद्रा है दोस्तों कौन सी? तोमान है। कौन सी है? तोमान। और पहले कौन सी थी? रियाल है। अब देखिए इस एक्सरसाइज का क्या उद्देश्य है। एक्सरसाइज का उद्देश्य है कि आर्मी को नई नई जो टेक्नोलॉजी है उससे क्या करना, प्रशिक्षित करना दोस्तों। ठीक है, यहां तक क्लियर है सबका? चलिए यहां तक क्लियर है, मैं आपको लेके चलता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखिए question number three, question number three क्या है? क्वेश्चन नंबर थ्री है दोस्तों, क्या बात है, नाम ही ऐसा आ गया कि आप देख के कई बार आप भी सोचते हो कि मैं भी यार ऐसा कर लूं क्या। तो देखिए इसकी जब बात करोगे क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है, यानी वर्ल्ड सुसाइड जो डे है इसकी बात करें रोकथाम के लिए कब मनाया जाता है ये दिवस। पहला ऑप्शन है टेन सितंबर को, इलेवेंथ सितंबर को, ट्वेल्थ सितंबर को या थर्टीन सितंबर को। तो प्यारे मेरे दोस्तों, इसका जो राइट आंसर आने वाला है वो कितना आने वाला है? 10 सितंबर आने वाला है। 10 सितंबर को मनाया जाता है कौन सा दिवस? विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाया जाता है दोस्तों। इसकी जब बात करोगे, ये कौन सी संस्था द्वारा जारी किया, यानी किस संस्था ने इसको शुरू किया था, तो इसको जारी करने वाली जो संस्था है उसकी जब बात करेंगे दोस्तों, संस्था है आ, इंटरनेशनल एसोसिएशन। दोस्तों सुनना बहुत अच्छा नाम है, कमेंट आप मुझे इसमें डाल देना क्योंकि कमेंट में देख नहीं पाऊंगा। इसकी जब बात करोगे तो इसमें आएगा international association for suicide prevention. देखिए मैंने बताया दोस्तों क्या, शॉर्ट में मैं लिख देता हूं इसको, international association for suicide prevention. देखिए चलो मैं पूरा लिख देता हूं, international international association association for suicide, suicide नहीं करना है, सुसाइड, ठीक है, international association for suicide prevention, ठीक है। ये इसकी जब बात करोगे दोस्तों, एक तो ये है इसमें शामिल, प्लस एक है दोस्तों डब्ल्यू एच ओ। इन दोनों ने सम्मिलित होके कौन सा दिवस मनाना शुरू किया? विश्व में आत्महत्या। अपने कई भी दोस्त है जो बहुत ज्यादा डिप्रेशन में रहते हैं, वो ऐसे कहते हैं, बोले यार मैं सुसाइड कर लेता हूं। अरे सुसाइड ही कोई सबसे बड़ा सॉल्यूशन थोड़ी है। मान लो जैसे आप बात करोगे, बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं कि प्रत्येक 40 सेकंड में एक व्यक्ति क्या करता है, आत्महत्या करता है विश्व में, ठीक है। लगभग 8 लाख लोग प्रतिवर्ष क्या करते हैं, सुसाइड करते हैं। लेकिन सुसाइड करने से कोई प्रॉब्लम का सॉल्यूशन थोड़ी हो जाता है, ठीक है। तो आपको दोस्तों बिल्कुल डिप्रेशन में नहीं आना है, आराम से मस्त रहना है। देखिए मैंने आपको हर बार कहता हूं, चिंता नहीं, आप चिंतन कीजिए, किसी चीज की चिंता मत करो, उस पर चिंतन कीजिए कि इसका सॉल्यूशन कैसे हो सकता है, ठीक है। आप टेंशन लोगे तो भी वही आपको टेंशन रहेगी, अगर आप नहीं लोगे तो भी रहेगी। तो आप क्या रहो दोस्तों, हमेशा खुश रहो। फिर देखिए ये संस्था इसको क्या करती है, जारी करती है, यानी इसको मनाने का जो कार्य है या शुरू किसने किया, तो दो संस्थाएं हैं। इसको आई एफ, आप क्या बोल सकते हैं, आई ए एस पी, शॉर्ट में आप इसको आई ए एस पी भी बोल सकते हैं, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ आप जानते हो, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इसकी जब बात करोगे स्थापना की तो 1948 में डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई। फिर इसके बाद आप देखते हो कोविड 19 में बहुत चर्चा का विषय रहा, क्योंकि यूएसए ने इससे क्या ले ली, अपनी सदस्यता वापस ले ली। फिर देखिए इसका मुख्यालय इसका मुख्यालय जेनेवा में। कहां पे है दोस्तों? जेनेवा में इसका मुख्यालय है। चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं यहां तक आपको सभी को क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बात करते हैं। इसके जब बात करते हैं तो देखिए दोस्तों, ये था कौन सा दिवस? विश्व में आत्महत्या रोकथाम दिवस, ठीक है। 10 सितंबर को दो संस्थाएं मैंने बता दी, WHO और IASP। यहां तक क्लियर हो गया होगा। अगर यहां तक क्लियर हो गया तो मैं आगे बढ़ाता हूं। अगर आपसे प्यारे दोस्तों इसकी थीम भी पूछे तो आप इसकी थीम भी लिख सकते हैं, working for sorry working together to prevent suicide, ठीक है। तो आप इसका क्या भी लिख सकते हैं, थीम भी बता सकते हैं, लेकिन आपको क्या पूछ सकता है, इसकी डेट तो पूछ ही सकता है, ठीक है। चलिए आगे आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर चार क्या है? क्वेश्चन नंबर चार है, विश्व के आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? दोस्तों आराम से पढ़िए, फिर आप एक बार आंसर दिमाग में सोचिए। मैं बात कर रहा हूं वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक की, ठीक है, 2020 की मैं बात कर रहा हूं। बताओ भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ इसमें? पहला दिया है 102, सेकंड ऑप्शन है 79, थर्ड ऑप्शन है 162 और डी ऑप्शन है दोस्तों नोटा। बताइए किसकी बात कर रहे हैं? अभी अपन लेटेस्ट की बात कर रहे हैं। तो देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, इसकी जब बात करोगे इसका आंसर आएगा नोटा। क्या आएगा? नोटा आएगा। नोटा क्यों आएगा? क्योंकि 2020 में जो भारत का स्थान आया वो आया है दोस्तों 105वां स्थान। कौन सा आया है? 105वां स्थान आया है 2020 में। मैं बात करूं 2019 की, इसकी जब बात करोगे इसका जो स्थान है वो आया था भारत का कौन सा? 79 आया था दोस्तों। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर विश्व में प्रथम कौन रहा? विश्व की जब बात करते हो तो देखिए वर्ल्ड में जब बात करते हो पहले नंबर पे जब आप निकालोगे दोस्तों विश्व में जो फर्स्ट रहा इस सूची में वो रहा कौन सा? हांगकांग और सिंगापुर। तो आपको ध्यान रखना है हांगकांग और सिंगापुर, ठीक है। ये दोनों विश्व के टॉप में जो टॉप कंट्रीज हैं इस सूची में, उसमें दोनों आए, हांगकांग और कौन सा? सिंगापुर आया दोस्तों। दोनों का ध्यान रखना, आपको या तो एक ऑप्शन में देगा तो पहले आपको हांगकांग और सिंगापुर दोनों है, लेकिन ऑप्शन में आपको क्या अगर एक दोनों दे तो हांगकांग, और वैसे सिंगल देगा तो आपका नंबर वन किसका आएगा? हांगकांग का आएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए आगे आपसे पूछेगा कि इस सूची में टोटल कंट्रीज कितने हैं। टोटल कंट्रीज की अगर मैं प्यारे दोस्तों मैं बात करता हूं तो देखिए इसमें टोटल कंट्रीज थे 162। कितने थे?
162 जिसमें भारत का 2020 में स्थान 105 और 2019 में कितना? 79वां स्थान प्राप्त हुआ किसको? भारत को, प्यारे दोस्तों। चलिए यहाँ तक सभी का क्लियर हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number five. Question number five क्या है? इस क्वेश्चन को एग्रीकल्चर का है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। देखिए क्वेश्चन है, कृषि क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? बताइए, कृषि क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत ने किस देश के साथ क्या किया है? समझौता किया है। सॉरी, क्वेश्चन टाइप करने में गलत कर दिए। इसमें है कृषि क्षेत्र में सहयोग के लिए आंध्र प्रदेश आएगा दोस्तों। क्या आएगा इसमें? भारत नहीं आएगा, इसमें क्या आएगा? आंध्र प्रदेश। ठीक है, भारत का एक स्टेट है आंध्र प्रदेश। तो क्वेश्चन ये बनेगा कि भारत के आंध्र प्रदेश ने किस देश के साथ समझौता किया है? एग्रीकल्चर सेक्टर को बढ़ाने के लिए, एग्रीकल्चर जो एरिया है इसको बढ़ाने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसका जो आंसर आने वाला है वो कौन सा आने वाला है? नीदरलैंड। दोस्तों आजकल बहुत चर्चा में आंध्र प्रदेश डेली एक ना एक नई स्कीम लेके आता है। आंध्र प्रदेश डेली पढ़ते हैं इसको लगभग। तो आपको ध्यान रखना है कि एग्रीकल्चर सेक्टर को बढ़ाने के लिए नीदरलैंड के साथ समझौता किया है किसने? आंध्र प्रदेश राज्य ने। आंध्र प्रदेश देखिए, मैं आपको हर बार बताता रहता हूं, इसकी तीन राजधानी है मेरे प्यारे दोस्तों। कितनी राजधानी? तीन राजधानी है। मैं आपको बहुत बार बताता रहता हूं। एक राजधानी विशाखापट्टनम, आप देखना दोस्तों, एक राजधानी है विशाखापट्टनम, दूसरी है अमरावती, अमरावती और तीसरी है कर्नूल। ठीक है, ये तीन राजधानियां हैं दोस्तों मेरे प्यारे दोस्तों, किसकी? आंध्र प्रदेश की। ठीक है, तीनों राजधानी भारत का एकमात्र ऐसा स्टेट जिसकी तीन कैपिटल है, वो कौन सा है? आंध्र प्रदेश। फिर देखिए आंध्र प्रदेश के सीएम की अगर मैं बात करता हूं तो रेड्डी जी हैं। मैं आपको बताया था आ, क्या बोलते हैं, इनके यहाँ के गवर्नर हरिचंद, वो सॉरी विश्वभूषण हरिचंदनन यहाँ के क्या है? गवर्नर है आंध्र प्रदेश के। ठीक है, चलिए आगे। तो दोस्तों ये ध्यान रखना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नीदरलैंड के साथ समझौता किया है किसने? आंध्र प्रदेश ने। चलिए next question, question number six. देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? ब्रेकिंग द कोकोन. ठीक है, cocoon at the rate fourteen पुस्तक के लेखक कौन है?
एक दोस्तों बुक है जिसका नाम है breaking the cocoon at the rate fourteen पुस्तक के राइटर कौन है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपसे बात करता हूं इस पुस्तक की, तो इसके जो राइटर हैं वो है दोस्तों राधा नायर। कौन है? राधा नायर। दोस्तों आपको मैं बता देता हूं, रेलवे के एग्जाम में तो विशेषकर रेलवे एसएससी जो सेंटर एग्जाम है उनमें तो मेरे प्यारे दोस्तों जरूर पूछा जाता है एक पुस्तक का नाम फिक्स है, एक बुक आपसे पूछेगा ही पूछेगा। तो आपको ध्यान रखना है कि ये हर पुस्तक जो मैं आपको बताता हूं वो उसको आप क्या करना है दोस्तों, याद करना है आपको। चलिए दोस्तों, यहां तक सभी का क्लियर हो गया क्या? अगर यहां तक सभी को दोस्तों मेरे दोस्तों क्लियर हो गया तो आप हमेशा डिप्रेशन में नहीं आना है। पहले दोस्तों करंट से बहुत डर लगता था दोस्तों को, लेकिन आप टेंशन ना लें, हर आपकी बीमारी का सॉल्यूशन करेंगे दोस्तों, ठीक है। करंट जी के बस आप डेली क्लास में रहिए और आप पढ़ते रहिए। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करता हूं, क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? क्वेश्चन नंबर सेवन है दोस्तों, स्मृति मंधाना किस खेल से जुड़ी खिलाड़ी हैं? इसका ध्यान रखना, इनको हाल ही में एक कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों एक बार मुझे कमेंट करके बताइए आप कि बताओ किसके ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई है स्मृति मंधाना। देखिए सबसे पहले मैं बात करता हूं, ये क्रिकेट से जुड़ी खिलाड़ी हैं, भारतीय महिला टीम की खिलाड़ी हैं। कौन है दोस्तों? वो है स्मृति मंधाना। देखिए स्मृति मंधाना की जब बात करोगे तो स्मृति जो मंधाना है इसकी जब बात करते हुए कंपनी है प्लेयर जोबोट, ठीक है, इसकी ब्रांड एम्बेसडर बनी है। एक तो स्मृति मंधाना और एक खिलाड़ी है दोस्तों भुवनेश कुमार, ठीक है, ये दो खिलाड़ी हैं भुवनेश कुमार, ठीक है, ये भी भारतीय पुरुष टीम के खिलाड़ी हैं, क्रिकेट से ही हैं, और स्मृति मंधाना, इन दोनों को कौन सी कंपनी ने ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? प्लेयर जोबोट ने, ठीक है, ब्रांड एम्बेसडर। तो आप प्यारे दोस्तों ध्यान रखना, अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि ऐसा ही क्वेश्चन किसमें आया था आपको पता हो तो फर्स्ट ग्रेड का जो एग्जाम था संस्कृत विभाग वाला, उसमें भी पूछा था दोस्तों, एक ब्रांड एम्बेसडर पूछता ही है, ठीक है। एक स्पेशल क्लास भी लगाएंगे ब्रांड एम्बेसडर की, क्योंकि सेंटर के एग्जाम्स में क्या आता है, ब्रांड एम्बेसडर पूछा ही पूछा जाता है। चलिए उम्मीद करते हैं दोस्तों यहां तक आपको समझ में आया होगा। तो दो खिलाड़ी याद कर लेना, एक भुवनेश कुमार और एक स्मृति मंधाना, दोनों को क्या बनाया है, ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और कौन सी कंपनी ने, प्लेयर जेबोट जो कंपनी है, इसने अपनी कंपनी का क्या बनाया, इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया है दोस्तों। चलिए यहां तक क्लियर हो गया दोस्तों, यहां तक क्लियर हो गया तो एक मुस्कान के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं आपको लेके चलता हूं। आपके चेहरे पे मुस्कान आनी चाहिए, हम ये चाहते हैं कि आप हमेशा खुश रहो, ऑलवेज बी हैप्पी। तो उसके लिए आप दोस्तों हम आपके लिए मेहनत करेंगे, आप भी हमारे साथ मेहनत कीजिए। कोई ऐसी नौकरी नहीं है जिसको आप प्राप्त नहीं कर सकते। बस एक चीज ध्यान रखना है, आपको किसी भी चीज़ की रेगुलरिटी ज़रूरी है। चलिए आगे नेक्स्ट की मैं बात करता हूँ क्वेश्चन नंबर एट। देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या है? क्वेश्चन नंबर एट, दोस्तों इस क्वेश्चन को आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना। देखिए ये आईआर का क्वेश्चन है, मतलब इंटरनेशनल रिलेशन, अंतरराष्ट्रीय जो संबंध होते हैं उनसे क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए क्या है question, five point action plan सीमा विवाद को हल करने के लिए भारत ने किस देश के साथ प्लान किया है? दोस्तों ये ध्यान रख लेना, फाइव पॉइंट एक्शन प्लान ये एक शब्द है, फाइव पॉइंट एक्शन प्लान, ठीक है, इसका ध्यान रखना है भारत ने किस देश के साथ किया है। तो आपको ध्यान रखना है मेरे प्यारे दोस्तों, जिसको हिंदी में पांच बिंदु योजना भी आप बोल सकते हो। देखिए फाइव पॉइंट एक्शन प्लान सीमा विवाद जो सबसे ज्यादा चल रहा है आपको पता है किसके साथ चल रहा है, चाइना के साथ। तो भारत ने इस विवाद का हल करने के लिए क्या किया है मेरे प्यारे दोस्तों, फाइव पॉइंट एक्शन प्लान, और हिंदी में बोलोगे तो पांच बिंदु योजना। कितनी बिंदु योजना? पांच बिंदु योजना। किसके साथ समझौता किया इसके लिए? चाइना के साथ दोस्तों भारत ने क्या किया है, समझौता किया है। मास्को की एक बैठक थी जिसमें भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर जी और चाइना से जब बात करें एस जयशंकर जी और चाइना के थे वांग ई, इन दोनों के बीच में सीमा विवाद को हल करने के लिए फाइव पॉइंट एक्शन प्लान क्या हुए दोस्तों, जारी हुए हैं। इसमें क्या करना है, आप प्रोटोकॉल की उल्लंघन नहीं करोगे, हाँ शांतिपूर्वक तरीके से आप किसी भी समस्या का क्या करोगे, समाधान करोगे। ऐसे लगभग पांच बिंदु किसमें लिए गए हैं, इसमें जब बात करोगे तो पांच बिंदु योजना थी। जैसे तनाव हो रहा है तो ये भारत और चाइना की सेनाओं के बीच जो तनाव है इसमें क्या करना, तनाव को खत्म करके शांति क्या करना, शांतिपूर्वक समस्या का हल निकालना। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, तो इसका ध्यान रखना, चाइना के प्रेसिडेंट आप जानते हैं, ठीक है, शी जिनपिंग। भारत से जो गलवान घाटी है वो विवाद चल रहा था, डोकलाम का विवाद था, तो आप ध्यान रखना ये सारे किसके साथ जुड़े हुए थे, चाइना के साथ जुड़े हुए थे। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ की बात करते हैं, फाइव स्टार गांव योजना किस विभाग ने शुरू की है? फाइव स्टार गांव योजना। तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन के जब आंसर की बात करोगे तो देखिए इसमें ना तो वित्त विभाग है, ना रक्षा विभाग है, ना नीति आयोग है। इसका आंसर क्या आएगा, नोटा आएगा। और नोटा की जब आप बात करोगे तो फिर कौन सा विभाग आएगा, इससे संबंधित जो विभाग है वो है दोस्तों डाक विभाग। कौन सा विभाग ने शुरू किया है? पोस्ट जो अपना डिपार्टमेंट है पोस्ट विभाग वाला, ठीक है, उसने ये योजना शुरू की है फाइव स्टार गांव योजना। इस योजना में क्या होगा, सभी गांवों को क्या किया जाएगा, कवरेज किया जाएगा दोस्तों। क्या किया जाएगा, कवरेज किया जाएगा। सारी सुविधाएं गांवों तक क्या की जाएगी, डाक विभाग द्वारा पहुंचाई जाएगी, ठीक है। तो इसके लिए कौन सी योजना, इसके लिए फाइव स्टार गाँव योजना डाक विभाग ने क्या की है दोस्तों, शुरू की है। चलिए आगे, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस क्या है? देखिए क्वेश्चन नंबर दस है, ये भी दोस्तों रेलवे के लिए या सेंटर एग्जाम के लिए नाम परिवर्तन का क्वेश्चन जरूर आता है। देखिए क्वेश्चन क्या है, श्री सिद्ध रुद्रा स्वामी रेलवे स्टेशन किसका नया नाम है? दोस्तों बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखना इसका। इसकी जब बात करते हो श्री सिद्ध रुद्रा स्वामी रेलवे स्टेशन किसका नया नाम है, तो मेरे प्यारे दोस्तों ये नाम है हुबली रेलवे स्टेशन का। किसका नाम है? Hubli railway station. Hubli railway station की जब बात करोगे, हुबली कहाँ पड़ता है? कर्नाटक में पड़ता है, ठीक है। तो हुबली जो रेलवे स्टेशन था इसका जो नया नाम हो गया दोस्तों वो क्या हो गया? इसकी जब बात करोगे इसका नया नाम हो गया श्री सिद्ध रुद्रा स्वामी रेलवे स्टेशन, ठीक है। तो आपको जो नए नाम आते हैं वो तो विशेषकर ध्यान रखना ही रखना है। चलिए दोस्तों ये था आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी कई दोस्तों के कोई क्वेश्चन बनते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, क्योंकि मैं आपके कमेंट नहीं पढ़ पा रहा था, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए अगर आपका कोई भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन रहता है तो। जो दोस्त मुझे पहली बार देख रहे हैं या हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे क्वेश्चंस की पीडीएफ लेने के लिए आप जो नंबर दिए गए हैं दोस्तों, नंबर है nine two zero five seven eight three nine double four, इस पर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं कॉल करके। हमारे क्वेश्चंस की पीडीएफ, अदर जितने भी सब्जेक्ट के लाइव क्लासेस चल रही हैं उनकी जो पीडीएफ है आप हमें व्हाट्सअप के जरिए ले सकते हैं। दोस्तों आपको हो सके तो आप हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें, ये हमारा टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, आपको इस पे क्लिक कर सकते हैं, पीडीएफ के नीचे लिंक मिलेगा क्वेश्चन वाली पीडीएफ में ही। ये हमारे इस वीडियो का लिंक है यूट्यूब का। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो ज्यादा से ज्यादा क्या करें, जो दोस्त पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो दोस्त मुझे डेली फॉलो कर रहे हैं वो लाइक करें वीडियो को, शेयर करें और कमेंट करके बताइए। चलिए दोस्तों आज की क्लास यहीं फिनिश होती है, अगली क्लास में मुलाकात होगी आपसे। तब तक के लिए दोस्तों घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और मजे से पढ़ाई कीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।